देखो FREE FIRE में वन टैप मारने के लिए जितने भी ड्रैग अवेलेबल है उनमें से सबसे खतरनाक ड्रैग है रोटेशन ड्रैग। तो आज की वीडियो में हम रोटेशन ड्रैग के बारे में बात करेंगे। तो इस वीडियो को मैं टोटल चार पार्ट में डिवाइड किया है। पहली पार्ट में मैं आपको बताऊंगा रोटेशन ड्रैग का कुछ बेसिक, जो आपको रोटेशन ड्रैग मारने के लिए सबसे पहले जानना जरूरी है। सेकंड पार्ट में मैं आपको बताऊंगा एमिंग, मतलब आपको एम कैसे सेट करना है। थर्ड पार्ट में मैं आपको बताऊंगा डायरेक्शन, मतलब आपको किस डायरेक्शन में कब ड्रैग करना है। एंड लास्ट पार्ट में मैं आपको बताऊंगा ड्रैग स्टाइल, मतलब आपको कैसे ड्रैग करना है। तो वीडियो बहुत ही ओपी होने वाला है, तो अगर आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देख लेते हो तो आप भी बहुत खतरनाक तरीके से वन टैप मारने लग जाओगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर देते हैं। तो रोटेशन ड्रैग मारने के लिए जिस चीज के ऊपर आपको सबसे पहले ध्यान देना होगा वो है आपका सेंसिटिविटी। तो आपको अपना गेम की जो सेंसिटिविटी एंड रेड डॉट है उसको पूरा हंड्रेड कर देना है, क्योंकि आप सेंसिटिविटी जितना हाई करोगे आप उतना अच्छा वन शॉट मार तो आपको अपना सेंसिटिविटी को पूरा फुल कर देना है।
पाओगे।
तो उसके बाद जो क्विक वेपन स्विच मतलब गन स्विच वाला बटन है आपको उसको एनेबल कर देना है। अगर आपका पहले से एनेबल है तो ठीक है, एंड अगर आपने अभी तक एनेबल नहीं किया तो आपको उसको एनेबल करके इसको प्रैक्टिस करने का आदत डाल लेना है। क्योंकि अगर आप नोटिस करोगे जितना भी बड़ा बड़ा प्लेयर है लाइक RAISTAR, M A ten, सब लोग इतना खतरनाक वन टैप मारते हैं उस स्विच बटन का यूज करके। तो आप अगर उसको यूज करोगे तो आप भी उनके तरह वन टैप मारने लग जाओगे। तो उसके बाद आपको अपना फायर बटन को थोड़ा पोजीशन में ले आना है, मतलब अगर आप जहां पे देख सकते हो मैंने रखा, अगर आप वहां पे रखते हो तो ठीक है, एंड अगर आप थोड़ा सा नीचे या थोड़ा सा साइड में रखते हो तो आप रोटेशन ड्रैग नहीं मार पाओगे, क्योंकि रोटेशन ड्रैग मारने के लिए आपको फायर बटन का रोटेट करना पड़ता है, एंड अगर आप रोटेट करने का प्लेस नहीं रहेगा तो आप कैसे रोटेशन ड्रैग मारोगे। तो आपको अपना फायर बटन का पोजीशन को थोड़ा ठीक कर लेना है। और रोटेशन ड्रैग मारने के लिए आपको कुछ चीज हमेशा याद रखना होगा कि रोटेशन ड्रैग एकदम एक्सट्रीम क्लोज रेंज के लिए है, मतलब अगर एनिमी आपका एकदम बॉडी के पास में है तो अभी आप रोटेशन ड्रैग को यूज कर सकते हो। अगर आप लॉन्ग रेंज में या मिड रेंज में रोटेशन ड्रैग को मारोगे तो आपका गोली रिकॉइल हो जाएगा। तो आप एकदम एक्सट्रीम शॉर्ट रेंज में रोटेशन ड्रैग का यूज करना। रोटेशन ड्रैग मारने से पहले आपको जिगजैग मूवमेंट करके सुपर जंप लेना होगा। अगर आप सुपर जंप नहीं लोगे तो एनिमी आपको इजीली मार के चला जाएगा।
तो जाएगा।
स्क्रीन में देख सकते हो कि मैं कैसे super jump and zigzag movement करके एनिमी को वन टैप मार रहा हूं। तो आप लोग भी ऐसे सेम तरीके से वन टैप लेना। अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो एनिमी आपको इजीली मार के चला जाएगा। तो अगर आपको जिगजैग मूवमेंट या सुपर जंप अच्छे तरीके से करना नहीं आता तो मुझे कमेंट में बताना, मैं उसके ऊपर एक अलग सा वीडियो बना दूंगा। तो होप आपको रोटेशन ड्रैग की सारा बेसिक चीज समझ में आ गया होगा। तो आप बात करेंगे हमारा सेकंड पार्ट एमिंग के ऊपर। तो इस पार्ट में मैं आपको बताऊंगा कि आपको अपना एम कैसे कहां पे सेट करना है। तो स्टार्टिंग में एक चीज क्लियर कर देता हूँ, बहुत लोगों का मन में एक डाउट रहता है कि उसको अपना एम को रेड करना है या व्हाइट करना है। तो गाइस मैं आपको बताता हूँ, आपको कभी भी अपना एम को रेड नहीं करना। आप क्यों ना कोई भी ड्रैग मारो, चाहे वो रोटेशन ड्रैग हो, स्ट्रेट ड्रैग हो, लेकिन कभी भी आपको अपना एम को रेड नहीं करना। मैंने देखा है बहुत सारे यूट्यूबर अपने वीडियो में बता रहा है कि आपको अपना एम को रेड करके वन टैप मारना है, लेकिन गाइस एक्चुअली वो चीज गलत है। वो लोग व्यूज पाने के लिए अपने वीडियो में कुछ भी हाँक देते हैं। आप खुद एक चीज ट्राई करके देखना, अगर आप एनिमी के बॉडी पे अपना एम को रेड करके वन टैप मारने का कितना भी कोशिश करोगे तो आपका एक भी वन टैप नहीं लगेगा।
सारा का सारा गोली एनिमी का बॉडी में जाके लॉक हो जाएगा। तो एक चीज आप लोग हमेशा के लिए क्लियर हो जाओ कि कभी भी किसी भी तरह वन टैप मारने के लिए आपको अपना एम को रेड नहीं करना। अब सवाल आता है कि आपको अपना एम को कहाँ पे रखना है। तो इस क्लिप को आप लोग बहुत ध्यान से देखो। रोटेशन ड्रैग मारने के लिए अगर आप चाहो तो अपना एम को एनिमी के पैर पे भी रख सकते हो, अगर आप चाहो तो लेफ्ट पे भी रख सकते हो, अगर आप चाहो तो राइट पे भी रख सकते हो। तो ऐसा कोई सिंगल रूल नहीं है कि आपको बस यहाँ पे ही रखना होगा, आप कहीं पे भी रख सकते हो, बस आपको एनिमी का सर पे नहीं रखना। तो मुद्दे की बात यह है कि आपको अपना एम को व्हाइट रखना है एंड आप एनिमी की कहीं पे भी एम रख सकते हो। तो अगर आपने इस चीज को अभी तक नहीं समझा तो वीडियो को पीछे स्किप करके फिर से एक बार देख लो, आप लोग समझ जाओगे। अब बारी आता है हमारा नेक्स्ट पार्ट डायरेक्शन की। मतलब इस पार्ट में आपको बताऊंगा आपको कौन सी डायरेक्शन में ड्रैग करना है। तो ये एक बहुत ही सिंपल चीज है, आपको बस ध्यान में रखना होगा कि आपका एनिमी जिस तरफ मूव कर रहा है आपको उसी तरफ ड्रैग करना है। मतलब आपको अपना एनिमी का सिचुएशन का पता लगाना है। अगर आपका एनिमी सीधा खड़ा है तो आपको सीधा ड्रैग करना है, आपका फायर बटन को सीधा ऊपर की तरफ खींचना है। अगर आपके एनिमी आपका राइट साइड में भाग रहा है तो आपको अपना फायर बटन को राइट की तरफ खींचना है एंड अगर आपका एनिमी लेफ्ट साइड में भाग रहा है तो आपको अपना फायर बटन को लेफ्ट की तरफ खींचना है। तो रोटेशन ड्रैग मारने के लिए सिंपली आपको अपना एनिमी का सिचुएशन का पता करना होगा एंड आपका एनिमी जिस डायरेक्शन में मूव कर रहा है आपको अपना फायर बटन उसी डायरेक्शन में खींचना होगा एंड आपका वन टैप लग जाएगा। तो अब आता है हमारा लास्ट एंड सबसे इंपॉर्टेंट ड्रैग स्टाइल, मतलब आपको कैसे ड्रैग करना है। तो जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि आपका एनिमी जिस तरफ मूवमेंट कर रहा है आपको उसी तरफ अपना फायर बटन को ड्रैग करना होगा। तो अब आपको बताऊंगा कि आपको अपना फायर बटन को कैसे रोटेट करना है। तो अगर आपका एनिमी राइट की तरफ भाग रहा है तो आपको अपना फायर बटन को राइट की तरफ रोटेट करके ड्रैग करना होगा। तो इस क्लिप को आप लोग थोड़ा स्लो मोशन में देखो, यहाँ पे मेरा एनिमी राइट की तरफ भाग रहा है तो मैंने आपको फायर बटन को राइट की तरफ रोटेट करके ड्रैग किया एंड उसको headshot लग गया। ऐसे ही सेम तरीके से अगर आपका एनिमी लेफ्ट की तरफ मूवमेंट कर रहा है तो आपको अपना फायर बटन को लेफ्ट की तरफ रोटेट करके ड्रैग करना होगा। तो इस क्लिप को आप लोग थोड़ा स्लो मोशन में देखो, यहाँ पे मेरा एनिमी लेफ्ट की तरफ भाग रहा है तो मैंने अपना फायर बटन को लेफ्ट की तरफ रोटेट करके ड्रैग किया एंड उसको इजीली ऐसे headshot लग गया। तो आप लोग भी ऐसे लेफ्ट की तरफ रोटेट करके अपना फायर बटन को ड्रैग करना। एंड अगर आपके एनिमी सीधा खड़ा है तो आपको सिंपली अपना फायर बटन को ऊपर की तरफ खींचना होगा एंड उसको वन टैप लग जाएगा। तो इस क्लिप को आप लोग स्लो मोशन में देखो, यहाँ पे मेरा एनिमी स्टिल खड़ा है तो मैंने क्या किया, सीधा अपना फायर बटन को ऊपर की तरफ खींच के ड्रैग किया एंड उसको इजीली वन टैप लग गया। तो आप लोग वैसे सेम तरीके से सीधा सीधा ड्रैग करना अगर आपका एनिमी स्टिल खड़ा है। तो गाइस अगर आप लोग और भी अच्छे से समझना चाहते हो तो आप लोग स्क्रीन में ऑलरेडी देख सकते हो, मैं आपको कुछ फोटो दिखा रहा हूँ। यहाँ पे देखो, अगर मेरा एनिमी स्टिल खड़ा है तो मैं उसको सीधा फायर बटन को ऊपर की तरफ खींचूंगा। अगर मेरा एनिमी राइट की तरफ मूवमेंट कर रहा है तो मैं आपका फायर बटन को राइट की तरफ खींचूंगा एंड अगर मेरा एनिमी लेफ्ट की तरफ मूवमेंट कर रहा है तो मैं अपना फायर बटन को लेफ्ट की तरफ खींचूंगा। तो इस फोटो को आप लोग एक बार स्क्रीनशॉट कर लो, इससे आपका ही फ्यूचर में काम आएगा। तो होप कि आप लोगों को रोटेशन ड्रैग कैसे मारते हैं सारा चीज समझ में आ गया होगा। एंड अगर आपको भी कुछ डाउट है तो मुझे ऑब्वियसली कमेंट में बता सकते हो, मैं आपका जरूर रिप्लाई करूंगा। एंड ऑब्वियसली आपको ये सारा टिप्स फॉलो करके जरूर प्रैक्टिस करना होगा। अगर आप प्रैक्टिस नहीं करोगे तो आप कभी भी एक वन टैप प्लेयर नहीं बन पाओगे। तो आप लोग जाओ और ट्रेनिंग ग्राउंड में एंड दोस्तों को कस्टम में बुला के ये चीज प्रैक्टिस करना शुरू कर दो। तो हमारा आज का वीडियो यहीं पे खत्म होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कर देना एंड अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पे सेट कर देना। एंड अगर आपको वीडियो से भी थोड़ा सा भी सीखने को मिला तो अपने दोस्तों के साथ ऑब्वियसली व्हाट्सएप में वीडियो को शेयर कर। तो तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं किसी नई वीडियो में।